तो अभी के टाइम पे यार bgmi यहाँ पे बिल्कुल भी ऑप्टिमाइज नहीं है एंड उसी चक्कर में गेम भी लैग कर रहा है। तो भाई तुम लोगों ने यहाँ पे Non Root Module का नाम सुना होगा, जिससे भाई हम bgmi का जो लैग है उसे हम फिक्स कर सकते हैं। और ये Non Root Module के ऊपर भाई काफी सारा वीडियो मिल जाएगा यूट्यूब पे कि भाई इसे हम परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हैं, जिससे भाई तुम्हारा जो bgmi का लैग है वो भी कम हो जाएगा। तो ये Non Root Module जो है ना ये काम भी करता है या फिर नहीं, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और अगर भाई तुम्हारे डिवाइस पे bgmi लैग कर रहा है तो इसका क्या सोल्यूशन हो सकता है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और ऐसे नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर लो, जैसे भाई तुमसे कोई यूनिक कंटेंट मिस ना हो। सबसे पहले बात करते हैं भाई ये जो Non Root Module है ना, इससे कैसे डिवाइस का परफॉर्मेंस बूस्ट हो सकता है। देखो सबसे पहली बात, Non Root Module जैसे कुछ चीज एग्जिस्ट नहीं करता और ये एक नॉर्मल से स्क्रिप्ट फाइल है और इससे भाई तुम्हारा कोई भी डिवाइस का परफॉर्मेंस बूस्ट नहीं होने वाला है। वो कैसे, इसका मैं बताया हूँ। और यहाँ पे बहुत ज्यादा इसके ऊपर मिसलीडिंग हो रहा है, क्योंकि भाई मैंने यहाँ पे कुछ यूट्यूबर्स को ये कहते हुए सुना है कि ये जो फाइल है ना ये तुम्हारा गेम का फाइल को नहीं छेड़ता, जो तुम्हारा फोन का फाइल है ना उसको छेड़ता है। सबसे पहली बात, जो तुम्हारा फोन का फाइल है ना उसको तुम बिना रूट के एक्सेस नहीं कर पाओगे। जब रूट एक्सेस होगा तभी जाके तुम उसे एक्सेस करके डिलीट कर पाओगे या फिर उस पर जो भी कोडिंग करना है वो भी कर पाओगे। मतलब कि तुम्हारे डिवाइस पे गेम खेलते वक्त टच इशू जो होता है ना उसी को तुम फिक्स कर पाओगे। और जैसे कि भाई तुम यहाँ पे सिस्टम पे कुछ चेंजेस करना चाहते हो, डिवाइस पे अगर जायरो ढीले हो रहा है उसको तुम फिक्स करना चाहते हो, तो देखो ये सब चीज भी तुम कर पाओगे। और ये सारा चीज करना बिना रूट के पॉसिबल नहीं है। तो भाई देखो ये जो Non Root Module है ना ये कोई भी तुम्हारा फोन का फाइल को छेड़ ही नहीं पाएगा जब तक भाई तुम्हारे डिवाइस पे रूट का एक्सेस नहीं होगा। और हाँ, तुम्हारा डिवाइस यहाँ पे रूट होने के बाद भी ये जो Non Root Module है ना ये काम नहीं करेगा, क्योंकि रूट के लिए एक अलग से मॉड्यूल आता है जो कि भाई बहुत ज्यादा इफेक्टिव होता है और वो काम भी करता है। तुम्हारे डिवाइस के जो सिस्टम होता है ना उस पर चेंजेस भी होता है। देखो ये सिंपली जो तुम्हारे डिवाइस पे फालतू का एप्लीकेशन रन हो रहा है ना उसी को ये क्लोज करता है, मतलब जो कि हम खुद भी कर सकते हैं, ठीक है। और जो फालतू का एप्लीकेशन तुम इंस्टॉल किए हो जिसके वजह से प्रॉब्लम हो रहा है उसको भी यहाँ पे क्लियर कैच करता है। और इसके साथ जो फालतू के सिस्टम ऐप होते हैं ना जिसका कोई काम नहीं है तुम्हारे डिवाइस पे, उसको भी यहाँ पे क्लियर कैच करता है, जिसके वजह से भाई यहाँ पे परफॉर्मेंस पे थोड़ा सा चेंजेस आता है, लेकिन उतना ज्यादा नहीं। और ये चीज भाई दस बीस मिनट के लिए होता है, फिर से वापस से प्रॉब्लम होना शुरू हो जाता है। और तुम लोगों ने भाई ये एक्सरॉन एप्लीकेशन के बारे में जरूर सुना होगा। इससे यूज करने के बाद जो डिवाइस का सीपीयू जीपीयू है ना उसको हम बूस्ट कर सकते हैं। देखो ये चीज विदाउट रूट बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। देखो ये करता क्या है ना, यहाँ पे ओपन जीएल और जो वेलकन ग्राफिक दिया है ना, इसको करने के बाद यहाँ पे तुम्हारा जो कलर है डिस्प्ले का उस पर चेंजेस आता है और कुछ भी इसके अंदर नहीं होता। सेम जैसे जीएफएक्स टूल पे भी ये सेटिंग होता है ना उसी तरीके से ये चीज काम करता है। और ये चीज भाई तुम्हारा यहाँ पे कोई भी सीपीयू जीपीयू बूस्ट नहीं कर देगा। अभी रिसेंटली मैंने एक बंदे का वीडियो देखा था, वो ये एप्लीकेशन को यूज करके खुद बोल रहा था कि इससे सीपीयू जीपीयू बूस्ट हो जाएगा, जबकि वो खुद कस्टम रोम यूजर है। एंड यहाँ पे बहुत सारे यूट्यूबर है जो ये Non Root Module के ऊपर वीडियो बनाते हैं एंड वो खुद अपने डिवाइस पे कस्टम रोम को यूज करते हैं। एंड ये चीज तो भाई तुम लोग देखते नहीं हो एंड उन पे तुम अंधा ट्रस्ट करते हो कि ये सब चीज से बूस्ट हो जाएगा परफॉर्मेंस, जबकि उनको भी ये चीज अच्छे से पता है ये सब चीज से परफॉर्मेंस बूस्ट नहीं होता, ये सिर्फ टाइम पास है और इससे इनको व्यूज मिलता है। अगर भाई Non Root Module काम किया होता तो भाई मैं भी तो तुम लोगों को सजेस्ट करता, लेकिन ये सब चीज काम नहीं करता है बोल के, इसलिए मैं रूट वाला जो मॉड्यूल होता है ना वही वाला चीज मैं सजेस्ट करता हूँ। और एक और चीज मैं बताया था ना, ये Non Root Module use करने के बाद ना ये एफपीएस कैसे अनलॉक हो रहा था, जो हाई एफपीएस है वो कैसे हो रहा था। देखो ये Non Root Module का कमाल नहीं है, जो वो एप्लीकेशन सजेस्ट करते हैं ना, एक एप्लीकेशन आता है प्ले स्टोर पे 90 Fps नाम से, उसी का यूज करके वो अनलॉक करते हैं और कोई भी सीन नहीं है इसका। और 120 Fps के लिए एक फाइल को यूज करते हैं जिसका मैं यहाँ पे नाम नहीं ले सकता, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। अब बात करते हैं भाई तुम लोग अपने डिवाइस पे लैग कैसे फिक्स कर सकते हो और इसके साथ परफॉर्मेंस कैसे बूस्ट होगा। अब देखो मैं तुम लोगों को एक ही चीज सजेस्ट करूंगा, वो अपना कस्टम रोम, तुम लोग उसको यूज करके अपने डिवाइस पे परफॉर्मेंस को बूस्ट कर सकते हो और ओवरक्लॉक कर सकते हो। ये सब चीज करने के बाद ही तुम्हारे डिवाइस पे कुछ फर्क दिखेगा। और अगर भाई तुम्हें कस्टम रोम के बारे में जानना है, कस्टम रोम क्या होता है, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, तो भाई तुम लोग मेरे प्लेलिस्ट को जाके चेकआउट कर सकते हो, वहां पे भाई तुम्हें फुल डिटेल मिल जाएगा। और ये सब चीज भाई जेन्युइन है जिससे भाई तुम फॉलो करके अपने डिवाइस पे लैग को फिक्स कर सकते हो। देखो ये Non Root Module से कुछ नहीं होता, ये सब चीज के पीछे मत जाओ। और हाँ मैं यहाँ पे फिर से बता देता हूँ, Non Root Module जैसे कुछ चीज एग्जिस्ट नहीं करता, ये जस्ट एक स्क्रिप्ट फाइल है जिसका ये लोग यूज करके मिसलीडिंग करते हैं। बाकी तुम लोग मेरे को कॉमेंट पे बताओ क्या सीन है। और एक और रिक्वेस्ट है यार तुम लोगों से, तुम लोग यार वीडियो तो देखते हो बट यार सब्सक्राइब नहीं करते। मैंने तुम लोगों को यूट्यूब स्टूडियो से पकड़ लिया, अगर भाई मेरा वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो, तो भाई लाइक और सब्सक्राइब कर देना। ऐसे मैं तुम लोगों को फोर्स नहीं कर रहा हूँ, वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है। और बताओ आज का वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो भाई वन सेकंड यार लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।